नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, मैं पंकज तिवारी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं Magnet Brains पर। चलिए हम लोग फिर एक बार आपके सामने देखिए, कक्षा ग्यारहवीं की हमारी चल रही है शाश्वती की पुस्तक, ठीक, उसी का चौथा पाठ हम लोग पढ़ भी रहे हैं और पढ़ते पढ़ते मानो हि महताम धनम, अर्थात संसार का सबसे बड़ा मान सम्मान ही हमारा क्या है, धन है। उसी को हम आगे क्रम से पढ़ते हुए आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं कुछ परीक्षा उपयोगी प्रश्न, ठीक है ना। निरंतर कक्षाओं में आपके चल रहे हैं, जिस प्रकार से हम पाठ का आपको पूरा पाठ दे चुके हैं और उसी पाठ के साथ साथ क्रमबद्धता के साथ हम लोग चल रहे हैं और ये हमारे परीक्षा उपयोगी कुछ हमारे प्रश्न हैं और उनको आज हम हल करेंगे। तो आप लोग हमारे साथ बने रहिए और लगे रहिए Magnet Brains पर। चलिए, कक्षा ग्यारहवीं संस्कृत ऐच्छिक मानो हि महताम धनम चतुर्थ पाठा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है ना। तो ये परीक्षा से हमारे उपयोगी हैं, तो आप लोग जाइएगा कहीं नहीं, बने रहिएगा हमारे साथ। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। ये तो याद रखना कि परीक्षा जब हमारी पास में आती है तब यही प्रश्न हमारे क्या है, काम में आते हैं। याद रखना कि परीक्षा उपयोगी का मतलब ही है कि परीक्षा में बहुत ज्यादा इन प्रश्नों का महत्व आने वाला है, क्योंकि ऐसे प्रश्न ना तो आपको आपके अभ्यास कार्य में मिलेंगे और परीक्षा में जब आ जाती हैं तब सोचते हैं कि यार क्या करें, क्या करें, कहां से इन प्रश्नों को ढूंढें, और ऐसे प्रश्न आने हैं। और बहुत सारे हम पूर्वज जब प्रश्न पत्रों को देखते हैं तो ऐसे प्रश्न आ जाते हैं। इसीलिए हम लोग क्या है, सब एकत्रित करके आप लोगों के लिए लेकर के आते हैं। इसलिए आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है कि इन प्रश्नों में क्या ऐसा है कि यह परीक्षा उपयोगी प्रश्न कहलाते हैं, ठीक है ना। चलिए, हालांकि जो हमारे बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे आपको, जिनका चार हमारा क्या रहेगा, चार विकल्प रहेंगे, प्रश्न रहेगा, वो हम आपको जल्द ही लेकर के आएंगे, लेकिन उससे पहले हमको परीक्षा उपयोगी प्रश्न पढ़ना है, ठीक है ना। चलिए देखते हैं हम, पहला प्रश्न है हमारा मान महताम किम धनम। महताम, महताम में देखिएगा षष्ठी विभक्ति लगी हुई है, क्या लगी हुई है, षष्ठी। जो महान धन क्या है, महान क्या है, महान धन क्या है, महताम किम धनम, ठीक। तो महताम किम धनम, महताम देखिए साधारण अगर हम देखें तो महताम का मतलब होता है महानता। महताम का मतलब क्या होता है, महानता, सर्वश्रेष्ठता, उत्तम। संसार में जीवन में महत्वता किसकी है, वही महताम है। महत्वता, श्रेष्ठता किसकी है, तो महताम किम धनम, मानो हि महताम धनमम अस्ति, धनम अस्ति, ठीक। मान, मानो माने यहां माना भी कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, माना।
मानो क्यों लिखा है? यहां विसर्ग संधि हो जाएगी। मानः धन ही, क्या लिखा है? मानः धन ही। विसर्ग से पहले छोटा आ है, विसर्ग के बाद ऊष्म व्यंजन आ गया है। क्या आ गया है? हा आ गया है। किसी भी वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण हो या अंतस्थ व्यंजन हो या कोई स्वर हो या हा हो, तो विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाता है। क्या हो जाता है? ओ हो जाता है, जिसे हम विसर्ग संधि के अंतर उत्त संधि मानते हैं। क्या मानते हैं? उत्तर संधि मानते हैं। आ और उ का हो जाता है हमारा क्या? गुण हो जाता है, और उससे हम बना लेते हैं ओ, इसीलिए यहां मानो हो जाता है। क्या हो जाता है? मानो। तो मानो हि महताम धनम, मान सम्म, माना माने मान, माना मतलब मान। संसार में मान, मान का मतलब होता है सम्मान, और सम्मान से बढ़कर के जीवन में कुछ नहीं होता। सम्मान से बढ़कर के जीवन में कुछ नहीं होता। कई लोग ये होते बोले हम साला इस, वो सारा के सारा हम जितना मान सम्मान है हम सब खो देंगे, लेकिन बस हमको तो क्या मिलना चाहिए? बोले रुपया मिलना चाहिए। बोले चाहे जो कुछ करवा लो ना, ऐसे नहीं, कुछ नहीं करना है, अपने मान सम्मान को बचा करके रखना पड़ता है। और मान सम्मान की जहां बात आ जाए वहां पर क्या है, डटकर मुकाबला भी करना पड़ता है, क्योंकि सम्मान से बढ़कर सम्मान के साथ अपना कोई हमारा क्या है समझौता नहीं होना चाहिए। यही है मानो हि महताम धनम। ठीक, उन्होंने कहा मानो हि महताम धनम, मान सम्मान ही संसार का सबसे बड़ा धन होता है। दूसरा दिया है कि छात्र धर्म रता का आसीत। छात्र धर्मरता का मतलब धर्मरत, धर्म में लीन, और छात्र धर्मरत का मतलब होता है जो अपनी क्षत्रियता, क्षत्रिय धर्म में जो रत हो, वो यहां कौन था, कौन थी या कौन था, ये हम स्पष्ट करेंगे वाक्य को पढ़ करके कि कौन था या कौन थी। आप बता सकते हैं क्या कि कौन था या कौन थी? ठीक, उन्होंने कहा छात्र धर्म में कौन रत थी, कौन रत था। आसीत तो ये स्पष्ट नहीं करेगा, क्योंकि आसीत का मतलब ही होता है था या थी, दोनों हो सकते हैं। लेकिन पूरे वाक्य को पढ़े, छात्र धर्म रतः का आसीत, कौन छात्र धर्म, क्षत्रिय धर्म से निपुण थी, पारंगत थी। कौन थी पारंगत, था कि थी? तो थी, क्योंकि यहां पर देखो स्त्रीवाची का के रूप लगे हुए हैं। अगर यहां पुल्लिंगवाची होता तो कहा होता, क्या होता? कहा। याद रख लेना, छात्र धर्मरतः कहा आसीत, पुल्लिंगवाची का अर्थ निकालता, और यहां पर तो उन्होंने पुल्लिंगवाची नहीं स्त्रीवाची। कैसे? बहुत सरल तरीके से समझो कि सह माने वह, सह माने वह और सा माने वह। यह पुल्लिंग वह है और यह स्त्रीलिंग वह है, ठीक है ना। तो ये बड़ा आ गया ना। ऐसे ही कहा ये पुल्लिंग हो जाएगा और का ये क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग हो जाएगा। याद रखिएगा, ठीक है ना। ये पहचान लिया ना कि छात्र धर्म रत में कौन लीन थी, तो क्षत्रिय धर्म में निपुण कौन थी? याद रखिएगा विदुरा। कौन थी? विदुरा। और स्त्रीवाची है, इसीलिए यहां स्त्रीवाची के रूप भी लगे हुए हैं किम के। छात्र धर्म में नील लीन भी थी, पारंगत भी थी, निपुण भी थी, सभा में, मंत्रियों में, सब में श्रेष्ठ थी, इसीलिए वह धर्म संगत बातों को ही कर रही थी। कौन? विदुरा। अपने पुत्र को नहीं छोड़ा तो और किसी को क्यों छोड़ेगी? राज्य में जितने ने, नेता होंगे सबकी लाइन में क्या है लगाती हो, सबकी क्लास लेती होगी वो विदुरा। पुत्र को नहीं छोड़ा उसने कि चलो पुत्र को तो छोड़ देती, लेकिन नहीं, उसने सबकी एक तरफ से क्लास लगाती होगी वो जब राज्यसभा में जाती होगी, सभा सभा में, ठीक है ना। चले आगे देखें, और लगाना भी चाहिए, नहीं तो क्या है, अगर राजा सही नहीं है और मंत्री सही नहीं है तो ये बात याद रख लेना कि पूरा मंत्रिमंडल ही डिस्टर्ब रहता है। राजपाट तो याद रख लेना कि राजा, राजा का मंत्री अगर सही है तो राजा सही रहता है, और दो में से अगर कोई बिगड़ गया, दोनों की क्या होनी चाहिए? सुलह होनी चाहिए। अगर मंत्री की बात राजा नहीं मानता और राजा की बात मंत्री नहीं मानता तो समझ लेना कि वो राज्य क्या होने वाला है, नष्ट होने वाला है, ठीक, याद रखिएगा। चलिए, मदमस्त मंत्री अगर जिस राज्य में हो जाए तो राज्य का विनाश ही होता है। विदुरा कम जगह, ठीक है ना। विदुरा के द्वारा किसे क्या किया गया था? जगह माने जन्म दिया गया था। विदुरा औरस पुत्रम जगह, ठीक है ना। किसको कहा गया था? स्वयं पुत्र के लिए। वो विदुरा के द्वारा किसे संबोधित किया गया या बोला गया था? तो विदुरा के द्वारा औरस पुत्र मतलब अपने स्वयं के पुत्र के लिए, ओरस पुत्र के लिए, सगे पुत्र के लिए, ओरस का मतलब सगे पुत्र के लिए कहा गया था। चलिए आगे देखेंगे। मानो हि महताम धनम पाठ चल रहा है ये, और प्रश्न नंबर होगा हमारा क्या? चौथा। इसी का परीक्षा उपयोगी प्रश्न है, चौथा नंबर का प्रश्न है, विदुषाम हर्षवर्धनम का आसीत। विदुषाम हर्षवर्धनम का आसीत। हर विदुषा मन शत्रु हर्षवर्धन का आसीत था। विदुषाम हर्षवर्धनम विदुराया पुत्र आसीत, ठीक है ना, याद रख लेना। विदुषाम हर्षवर्धनम विदुरा, विदुराय, विदुराया, विदुराय के लिए पुत्र था। चलिए, विदुरा स्वपुत्रम किम उक्तवती, विदुरा ने अपने पुत्र से क्या कहा? उक्तवती, क्या क्या कहा था देख लीजिए। विदुरा स्वपुत्रम उक्तवती, विदुरा ने अपने पुत्र को क्या क्या कहा याद रख लेना। हे का पुरुषा, क्या कहा? हे का पुरुषा माने कायर पुरुष, उत्तिष्ठ उठो, एवं पराजितम मा स्वेश, पराजित पराजित हार गए हो तो क्या है, सोच मत करो, अब क्या है, उठो जागो और क्या है, संघर्ष करो, आगे बढ़ना पड़ेगा। ऐसा किसने कहा था? विदुरा ने अपने स्वयं पुत्र से कहा था। किससे? स्वयं पुत्र को कहा था कि कायर मत बनो, कायर मन नहीं हो तुम, ठीक है ना, हे कायर उठो और पराजित हो गए हो तो क्या है, आगे बढ़ने के लिए अग्रसित हो। विदुरायानुसारेण, विदुरा के अनुसार, विदुरया, विदुरया माने है विदुरा रमा रमाम रमया विदुरया, मतलब विदुरा के द्वारा या विदुरा के अनुसार। कहा लोके कीर्तिम लभते, किस लोक में कीर्ति प्राप्त होती है? विदुरा के अनुसार किस लोक में क्या कीर्ति प्राप्त होती है? विदुरया अनुसारण, विदुरा के अनुसार यह मानवा, जो मानव स्वबाहुबलम आश्रित्य, अपने स्वयं के बाहुबल से आश्रित होता है, अभ्युजीवती और जीता है, सह लोके कीर्ति लभते, वह इस लोक में संसार में कीर्ति पाता है और परलोक में भी क्या पाता है, कीर्ति पाता है। विदुरया अनुसारण, अनुसारण में भी तृतीय विभक्ति लगी हुई है, ठीक है ना, इसलिए विदुरा के अनुसार या विदुरा के द्वारा, ठीक है ना, किस मानव को, किस मानव को लोके कीर्ति लभते, मतलब किसको लोक में कीर्ति प्राप्त होती है, किसके अनुसार, विदुरा के अनुसार। तो उन्होंने कहा विदुरा के अनुसार यह, या माने जो, जो मानव स्व, स्वबाहुबलम आश्रित, स्व माने स्वयं की, बाहु माने भुजाओं, ठीक है ना, और बल, भुजाओं के बल पर आश्रित माने जीवन जीता है, अभ्युजित जीता है और आगे संघर्ष करता है। सह माने वह, लोके माने लोक में, सह माने वह और लोके माने लोक में क्या करता है, कीर्तिम लभते, क्या करता है, कीर्तिम लभते, कीर्ति को प्राप्त करता है। समझ में आया ना? अगला हमारा प्रश्न होगा क्या, आगे देखेंगे, आगे देखते हैं अगला प्रश्न, सातवें नंबर का हमारा प्रश्न, सातवें नंबर का प्रश्न होगा वाक्य सायकई। वाक्य सायकम का, सायकई का मतलब क्या होता है? देखिए तृतीय विभक्ति का बहुवचन लगा है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि वाक्य माने वाणी और सायकई माने होता है तीक्ष्ण। वाक्य वाणी की तीक्ष्ण आवाज के द्वारा, बाणों के द्वारा, सायक माने धनुषायक भी होता है, जैसे बाणों के द्वारा, वाणी के बाणों के द्वारा प्रणुन्नम साक्य में वो छिपता, वाक्य सायकई प्रणुन्नम सा सद अश्वायु छिपता, ठीक है ना। वाणी के द्वारा उस प्रकार से विदुरा ने, ये कौन कह रही है, कुंती कह रही है कि विदुरा ने अपने पुत्र को अपनी वाणी के द्वारा कैसे प्रणुन्नम, कैसे समझाया, प्रेरित किया कि जिस प्रकार से एक अच्छा घोड़ा क्या करता है, क्षिप्त हो जाता है और समझ जाता है, उसी प्रकार से क्या संजय भी सदमार्ग पर चलने लगा है।
ऐसा उन्होंने वाणी के द्वारा उन्होंने क्या किया था, समझाया था। मानो हि महताम धनम पाठे, मानो हि महताम धनम पाठ में विदुरया स्वपुत्राय, विदुरया विदुरा के द्वारा अपने पुत्र के लिए किम उपदिष्टम, क्या उपदेश दिया गया था, ठीक है ना, क्या उपदेश दिया। मानो हि महताम धनम पाठे विदुरया, विदुरा के द्वारा तृतीय विभक्ति लगी है तो विदुरा के द्वारा स्वपुत्र अपने स्वयं के पुत्र के लिए चतुर्थी लगी हुई है, ठीक है ना, विदु स्वयं के पुत्र के लिए कायरताम, क्या क्या उपदेश दिया था, किस काय का, कायरताम विहाय, कायरता को छोड़ो, विहाय माने छोड़ो, कायरता को छोड़ो, स्वयं स्वाभिमानम, अपने स्वयं की स्वाभिमान की पुनः प्राप्त उपदिष्टम, अपने स्वयं का सम्मान जो आपने खो दिया है उसको स्वयं आप क्या करें, प्राप्त करें, यही आपके लिए उपदेश है। और अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका मान सम्मान बचा रहेगा, जीवन में आपका क्या है, आपका जीवन अर्थवत हो जाएगा, अर्थवान हो जाएगा। इस प्रकार से यहां पर उसने क्या किया था, ये दे दिया, मानो हि महताम धनम विदुराया स्वपुत्रम कायरता, क्या कर दिया, स्वाभिमानम पुनः प्राप्तम उपदिष्टवान। इस प्रकार से यहां उन्होंने उपदेश दिया था, याद रखिएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारा है कौन सा, नौवें नंबर का प्रश्न है। नौवें नंबर का प्रश्न हमारा क्या कह रहा, परत्र शुभाम गतिम कालभंते, दूसरी जगह अच्छी गति को हमें प्र-, कौन प्राप्त करता है, दूसरी जगह अपनी अच्छी गति कौन प्राप्त करता है, तो याद रखिएगा वही वहां पर विदुरा ने उस किसके लिए कहा था, अपने संजय अपने पुत्र के लिए कहा था। यह माने जो, जो स्वय, स्व माने स्वयं, बाहु माने अपनी भुजाओं को, बलम माने बल, और आश्रित अपनी भुजाओं की स्वयं बाहुबल के द्वारा आश्रित होकर के जीवन जीता है, और अभ्य-, अभ्युजितम माने अपने जीवन को आगे बढ़ाता है, परत्र माने दूसरी जगह, सह शुभाम, सह वह अच्छी, शुभाम माने अच्छी, बहुत अच्छी, गति माने गति, और प्राप्नोति माने प्राप्त करता है। जो स्वयं अपनी बाहुबल के द्वारा जीवन जीता है और पराक्रम के पराक्रमशाली होकर के पराक संघर्ष करता है, वही इस गति में यहां पर भी प्राप्त करता है और दूसरी जगह भी अपना क्या है, शुभाम गतिम प्राप्त होती, अच्छी गति को प्राप्त करता है, ठीक है ना। आगे देखेंगे इन्हीं प्रश्नों को आगे देखते चले, ये परीक्षा उपयोगी प्रश्न हमारे चल रहे हैं, इन प्रश्नों को हम आगे देखेंगे। दसवां प्रश्न हमारा क्या कहता है, ठीक है ना। दसवें प्रश्न में देखें विदुरायाह, फिर देखें विदुरायाह, यहां पर हमारी फिर से षष्ठी विभक्ति एक वचन लगा है। विदुरा के पुत्र से माने पुत्र को, पुत्र को या पुत्र को क्या नाम था, विदुरा, विदुरा के पुत्र का क्या नाम था, कि माने क्या, विदुरा के पुत्र का क्या नाम था। विदुराया षष्ठी लगी इसलिए के का अर्थ निकलेगा, पुत्रस में भी षष्ठी लगी इसलिए के ए, क्या नाम, के का नाम निकलेगा, विदुरा के पुत्र का, काले का के की, कारक के चिन्ह होते हैं, ठीक है ना। किम नाम आसीत, क्या नाम था, विदुराया विदुरा के पुत्रस्य पुत्र का, संजय नाम आसीत। क्या नाम था? संजय नाम था। ठीक, आगे देखें, दीर्घदर्शिनी श्रुतवाक्य का आसीत, बहुत दूर तक देखने वाली और श्रुतवाक्य कौन था या थी? याद रखें, मैंने अभी इसकी जस्ट पहले आपको था या थी के बारे में बताया है, तो आप बता सकते हैं कि यहां था होगा कि थी होगी। बोले जल्दी से, क्या हो सकता है? हां, यहां होगी थी, क्योंकि यहां पर देखिए किम के रूप स्त्रीवाची का लगा है, का, यहां कहा होता तो पुल्लिंगवाची आता, तो यहां दीर्घदर्शिनी, पहली बात तो यहां से भी पहचान सकते हैं, दीर्घदर्शिनी स्त्रीवाची लगा हुआ है, श्रुतवाक्य यहां पर भी स्त्रीवाची, यहां पर भी स्त्रीवाची, सब जगह स्त्री लगा है, इसीलिए यहां दीर्घदर्शिनी और श्रुतवाक्य थी। कौन? विदुरा। कौन थी? दीर्घदर्शिनी श्रुतवाक्य विदुरा आसित। कौन थी? विदुरा आसित। श्रुतवाक्य कौन थी? विदुरा थी। चलें आगे देखेंगे हम, उसी क्रम में देखते चलें। आप देखें, जब या जी आप ये अपन लोग ऐसा इनका वो देखते हैं ना, क्या बोलते हैं रूप, तो विदुरा के रूप रमा के समान चल जाएंगे, श्रुतवाक्य के भी रूप रमा के समान चल जाएंगे, ठीक है ना। और दीर्घदर्शिनी के रूप चलाना है तो फिर नदी के समान चलाने पड़ेंगे। किसके समान? नदी के समान या जननी के समान चलाने पड़ेंगे, ठीक। चलिए आगे, आसीत माने था, और निर्मानो बंधु शोकदा, निर्मानो बंधु शोकदा कस्य विशेषणे स्ता, ठीक है ना। और अपने बिना मान सम्मान के बंधुओं के शोक को किसका विशेषण बताया गया था यहां? निर्मानो बंधु शोकदा संजयस्य विशेषणे स्ता, किसका विशेषण था? किसने अपने बंधु बांधवों को क्या है सम्मान से रहित कर दिया था, मान सम्मान जिनका छिड़ा लिया था, मान सम्मान अपना भी छुड़ा लिया था और बंधु बांधवों को भी क्या कर दिया था, ये मान सम्मान रहित कर दिया था। किसने? संजयस्य स्ता, ठीक है ना। कौन था ऐसा जिसने मान सम्मान को छुड़ा दिया था? चलिए आगे देखेंगे, ये प्रश्न हमारे क्या थे, परीक्षा उपयोगी प्रश्न चल रहे थे, ठीक है ना। अब देखेंगे आगे, चलिए आज की क्लास हमारी यहीं तक रहेगी और परीक्षा उपयोगी प्रश्न हमारे इसमें इतने ही थे। जैसे ही हमारे और अभी वैकल्पिक प्रश्न आएंगे, बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे, उनको भी हम जल्दी लेकर के आपके सामने आएंगे। लेकिन उसके साथ आपको मैं बता दूं कि Magnet Brains हमारी एक ऐसी संस्था है जहां पर आपको दी जाती है बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा। निःशुल्क शिक्षा का मतलब आपको कोई पैसा देना नहीं होता है, वो किसी भी माध्यम का हो, ठीक है ना, चाहे हिंदी मीडियम सीबीएसई हो, चाहे सीबीएसई इंग्लिश मीडियम हो, चाहे यूपी बोर्ड का हो, चाहे बिहार बोर्ड का हो, किसी भी, किसी भी राज्य से आप क्या है संबंधित हो, लेकिन अगर आपको निःशुल्क शिक्षा पढ़नी है तो बने रहिए हमारे साथ Magnet Brains के साथ, ठीक है ना। धन्यवाद।